Hello friends, welcome you all on YouTube channel smart exam preparation. में drsatyendratripathi. दोस्तों आपको बता दूं कि आज का वीडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी phd करना चाहते हैं या फिर mphil करना चाहते हैं। दोस्तों निश्चित तौर पे उन सभी लोगों के लिए आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो दोस्तों पूरे वीडियो के दौरान बने रहें और हर एक पॉइंट को ध्यान सुनें। सबसे पहले दोस्तों आपको बता देते हैं कि आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं phd और mphil एडमिशन प्रोग्राम के बारे में, जो कि एक यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है ये यहाँ पे जो है phd और mphil के लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म निकाला गया है। और दोस्तों यहाँ पे जो है लास्ट डेट की बात करें हम लोग तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप फिलअप कर सकते हो बीस दस दो हज़ार बीस तक, मतलब बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक जो है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि आखिर जो है इसके लिए कब तक आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हो, का इसमें जो है कौन कौन से सब्जेक्ट के लोग अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी क्या है, इस तरह की तमाम जो भी डिटेल्स है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात बताते हैं कि अभी रिसेंट में जो है कुछ यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा जो है जो phd के लिए एप्लीकेशन फॉर्म आए हुए थे उन वीडियोस के लिंक भी जो है कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि आप उन यूनिवर्सिटी के बारे में भी आप जान सकें कहाँ कहाँ पे और भी जो है phd के फॉर्म आए हुए हैं। तो दोस्तों बिना डिले के जो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं कि आखिर जो है phd प्रोग्राम के लिए जो है कौन कौन से सब्जेक्ट के लोग जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मेनली दोस्तों ये वीडियो जो हम लोग phd पे phd प्रोग्राम के लिए फोकस किया हुआ है, बाकी जो है mphil का भी डिटेल आपको बताएंगे, लेकिन चूँकि इसमें जो मेनली हम लोग phd पे जो है फोकस करेंगे। तो जैसा कि यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग कि आखिर जो है किन किन सब्जेक्ट्स में जो है phd में यहाँ पे जो है सीट्स अवेलेबल हैं और कितनी सीट हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख लेना अपने अकॉर्डिंग जो है सब्जेक्ट का नाम मैं आपको बताता हूँ, लिस्ट जो है पूरी, बाकी आप टोटल सीट्स देख लेना, जनरल में आप आते हो या फिर एसटी में या फिर एससी में, जिस भी कैटेगरी में आप आते हो अपने अकॉर्डिंग आप देख लें कि आपके सब्जेक्ट में कितनी सीट है, सीट है भी या फिर नहीं है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग फिर आप अप्लाई करना, ठीक है। दोस्तों जैसे कि सबसे पहले हम लोग पहला यदि सब्जेक्ट का नाम देखें तो यहाँ पे अप्लाइड जियोग्राफी है, सेकंड जो है बायोटेक्नोलॉजी, थर्ड जो है बॉटनी, फोर्थ जो है केमिस्ट्री, फिर उसके बाद जो है कॉमर्स, फिर computer science, education, English, economics, geology, history, management और मैथमेटिक्स, ओडिया, ठीक है, फिर उसके बाद philosophy, physics, political science, psychology, Sanskrit, geology, ठीक है। इस तरह से टोटल यदि हम लोग बात करें तो टोटल सीट्स की यदि हम लोग बात करते हैं तो जैसा देख सकते हो आप तिरानवे है, ठीक है, और बाकी कैटेगरी में यहाँ पे कैटेगराइज किया गया तो उसको आप एक बार देख लेना। दोस्तों अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं कि आखिर जो है किस यूनिवर्सिटी का जो है ये फॉर्म है, ठीक है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो है P N P H D entrance exam examination 2020 की जो बात की गई है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन सेंटर जैसा कि दिया है Ravenshaw University कटक, ठीक है। दोस्तों अभी हम लोग जो है यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे भी आपको लेके चलेंगे, कहाँ से आप जो इस प्रॉस्पेक्टस को आप डाउनलोड कर सकते हो, कहाँ से आप online application form fill up कर सकते हो। दोस्तों डिटेल डिटेल में जो है आगे आपको बताने वाले हैं अभी जो है, तो इसमें हम लोग पहले देख लेते हैं कि और भी जो इंपॉर्टेंट जैसे कि डेट्स हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये research एलिजिबिलिटी टेस्ट की यदि बात करें हम लोग, ये जो आर ई टी 2020 जो होना है इसके लिए इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं, जैसे last date for online application की बात करें हम लोग तो ये बीस दस दो हज़ार बीस, ठीक है, मतलब बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस। डेट ऑफ एंट्रेंस एग्जाम की बात करें तो नौ ग्यारह दो हज़ार बीस और दस ग्यारह दो हज़ार बीस, ठीक है।
उस मतलब 9 नवंबर 2020 और 10 नवंबर 2020। उसके बाद डेट ऑफ वाइबा वैसे की यदि बात करें हम लोग तो ये जो है 18/11/2020 को, और वैसे ही जो है डेट ऑफ एडमिशन की बात करें तो ये जो है 26/11/2020, मतलब 26/11/2020, मतलब 26 नवंबर 2020। तो दोस्तों ये तो हम लोगों ने बात कर लिया है PhD के लिए जो है इंपॉर्टेंट डेट्स जो हैं, ठीक है, PhD से रिलेटेड। अब इसमें जो है और जो कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताए थे, जैसे एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी जो है इसके लिए पंद्रह सौ रुपये है। और दोस्तों इसमें एक जो इंपॉर्टेंट बात दी है, जैसा there will be one entrance written examination for MPhil and PhD programs, जैसे दिया है कि यहाँ पे जो है एक जो है एंट्रेंस रिटन एग्जामिनेशन होगा एमफिल और PhD प्रोग्राम्स के लिए, ठीक है। इसमें आगे और भी दोस्तों इस आप प्रॉस्पेक्टस को एमफिल और PhD के लिए जो ये प्रॉस्पेक्टस है इसको आप डाउनलोड कर लें, पढ़ लें, समझ लें, सेटिस्फाई हो लें। और यदि आपको लगता है कि ये फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, आप एलिजिबल हो, डेट वगैरह आप सब कुछ कंफर्म कर लें, ठीक है। और यदि आपको किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन लगता है तो आप यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से जो है मेल आईडी या कॉन्टैक्ट नंबर लेकर के वहाँ पे कॉन्टैक्ट करके कंफर्म करके then इस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करें, ठीक है। दोस्तों इस आ, जैसे मैंने बताया कि इस ये P M Phil P H D जो प्रॉस्पेक्टस है इसको आप जरूर से डाउनलोड कर लें, पूरा एक एक पॉइंट पढ़ लें, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं केवल आपको फोकस कर देता हूँ, बता देता हूँ, जिससे कि आपको आइडिया लग सके। आपके इन्फॉर्मेशन के लिए ये वीडियो मैंने बनाया हुआ है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे the candidates are requested to report at least one hour before the commencement of examination, मतलब एग्जाम के एक घंटे पहले आपको जो है वहाँ पे जैसा कि दिया हुआ है कि वहाँ पे रिपोर्ट करना है। फिर उसके बाद जो है रिटन एंट्रेंस एग्जाम की हम लोग बात करें तो ये जो है एम सी क्यूज़ टाइप का होगा, ठीक है, आ, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर जैसा कि दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें दोस्तों जैसे देख सकते हो आप हंड्रेड मार्क्स का जो है ये टू आवर का जो है ये क्वेश्चन आपका जो है पेपर होगा, ठीक है। और इसके यदि हम लोग सिलेबस की बात करें तो ये जो Ravenshaw University का जो सिलेबस है, ठीक है, पीजी का जो सिलेबस है, मतलब मास्टर डिग्री का आपके सब्जेक्ट का, उस मतलब वो जो है सिलेबस वही आपका PhD entrance exam के लिए या फिर एमफिल एंट्रेंस एग्जाम के लिए रहेगा। और इसमें एक और बात क्लियर किया हुआ है कि यहाँ पे there will be no negative marking, यहाँ पे कोई निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। वैसे ही दोस्तों आगे बात की गई कि the candidate are required to bring the admit card with them positively to the examination hall, मतलब आपको जो है एडमिट कार्ड जरूर से लेके जाना होगा एग्जामिनेशन हॉल में एग्जाम के टाइम पे। फिर आगे दिया है कि candidates are requested to carry with them at least one identity proof, एक आइडेंटिटी प्रूफ आपका कोई सा भी होना चाहिए, जैसा कि इसमें नाम दिया है वोटर कार्ड जो है, या फिर आधार कार्ड, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, या फिर any other recognised identity proof जो है, या कोई और जो है रिकॉग्नाइज्ड आइडेंटिटी प्रूफ। दोस्तों वैसे ही अब सब्जेक्ट लिस्ट की हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। इसमें और जो कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बता दें, जैसे फीस स्ट्रक्चर की बात करें, ये PhD की यदि पूरे फी की बात करो आप तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो आप ये अलग अलग दिया हुआ है।
रेगुलर कोर्स के लिए जैसे कि इसमें दिया है एडमिशन फ़ी जो है टेन थाउजेंड दिया है, एंड ऑफ फर्स्ट सेमेस्टर या कोर्स वर्क जो है फाइव थाउजेंड, सेकेंड ईयर के लिए टेन थाउजेंड, थर्ड ईयर के लिए टेन थाउजेंड, इस तरह से टोटल जो है थर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है, मतलब पैंतीस हज़ार रुपये। Eligibility for admission into the PhD programme के लिए दिया हुआ है कि आपका मास्टर डिग्री जो है एटलीस्ट होना चाहिए, मतलब फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ जो है, ठीक है। और इसमें रिलैक्सेशन की बात की है, उसको एक बार आप देख लेना दोस्तों। केवल जो है, चूंकि यदि मैं एक एक पॉइंट को बता लूँ तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा दोस्तों। एक और इसमें इंपॉर्टेंट दिया है कि जो फिफ्थ पॉइंट इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट है दिया है, in addition to the above, ठीक है, in order to be called for stage two of the selection process an applicant must also fulfil any one of the following condition. यदि इनमें से कोई आप फॉलोइंग कंडीशन को जैसे फॉलो करते हो तो स्टेज टू के लिए आपको जैसा कि दिया है कि जो है मतलब वो कॉल किया जाएगा, ठीक है, जैसा दिया है इसमें आ, स्टेज टू के लिए। तो दोस्तों इस तरह से जो है आ, आप यहाँ पे देख सकते हो। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट बात आप आपको बताते हैं कि यदि आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेशन जो है जैसे MPhil NET PhD से रिलेटेड जो है, या फिर जो है यदि आप सेट या स्लेट वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हो या नेट की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर PhD entrance exam वगैरह की प्रिपरेशन कर रहे हो तो दोस्तों उससे रिलेटेड जो है ऑलरेडी कई सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। तो दोस्तों आ, यदि मतलब प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए जो है वीडियोस काफ़ी आपके काम के हो सकते हैं। तो चाहें तो आ, उन वीडियोस को जो है हमारे चैनल के डायरेक्ट पेज से देख सकते हो या फिर चैनल के प्लेलिस्ट से जाकर के देख सकते हो, या कोशिश करें कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उन सारे वीडियोस के लिंक आपको प्रोवाइड कर दें जिससे कि आप इजीली उन वीडियोस को देख सकें। तो दोस्तों आगे हम लोग और डिटेल में बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पे instructions for filling of application form की बात की गई, इसको एक बार आप देख लेना। फिर उसके बाद दिया है registration deposit of application fee, ये भी देख लेना। जैसा कि एप्लीकेशन फ़ी की बात करें हम लोग तो PhD कोर्स के लिए पंद्रह सौ रुपये जैसा दिया है एप्लीकेशन फ़ी जो है। फिर वैसे list of documents to be submitted during interview, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको जो है इंटरव्यू के टाइम पे देने होंगे। और यहाँ पे दोस्तों एक इंपॉर्टेंट जो बात है, research प्रपोजल भी आपको टू टू थाउजेंड वर्ड का आ, मतलब ले जाना होगा, ठीक है। आ, वैसे ही दोस्तों आगे फिर बात की गई conditions to bring the bring following documents to examination centre. Examination centre पे आपको जो है मतलब एग्जाम के टाइम पे क्या क्या आपको लेके जाना है, तो एडमिट कार्ड जैसा कि दिया हुआ है और आइडेंटिटी प्रूफ जो कि ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं। और फिर उसके बाद दोस्तों जैसे कि आगे जो बात की गई है date of submission of application की, तो वो बीस अक्टूबर आपको पता ही है। सिलेक्शन टर्म्स की बात करें तो इसको एक बार आप देख लेना। इंपॉर्टेंट ये बाकी सॉरी ये जो पेपर ये दिया है pattern of questions entrance test written competent of entrance test, जो कि ये भी हम लोग देख लिए हैं, ठीक है, कि हंड्रेड मार्क्स के जो है आपके ये एम सी क्यूज़ टाइप के क्वेश्चन होंगे टू आवर्स के, ठीक है, और इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। फिर दोस्तों इसी में जैसा कि आप इस प्रोस्पेक्टस को आप देखोगे तो सबसे पहले जो इसमें MPhil प्रोग्राम के बारे में दिया हुआ है, उसके बाद PhD की बात की गई है, ठीक है। चूँकि हम PhD का आपको बताया था कि PhD प्रेफरेंस के तौर पे मैंने आप इसमें बताया है, बाकी MPhil जो लोग करना चाहते हैं वो इनको इसको एक बार देख लेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे दिया हुआ है सबसे पहले जो इसको आप देख लेना, इसमें भी लास्ट डेट की बात करें तो बीस दस दो हज़ार बीस तक है, ठीक है। और एप्लीकेशन फ़ीस के लिए भी जो है पंद्रह सौ रुपये रखी गई है।
और दोस्तों आगे जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आप यहाँ पे देख सकते हो, सब्जेक्ट की लिस्ट पूरी दी हुई है कि इस सब्जेक्ट में जो है आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप देख लें और टोटल सीट देख लें कि कितनी सीट अवेलेबल है आपके सब्जेक्ट में, सीट है भी या फिर नहीं है, आपके कैटेगरी में सीट है कि नहीं, then आप अप्लाई करें उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। और बाकी डिटेल्स दोस्तों एक बार जो है पूरा आप यहाँ पे इसको देख लेना, ठीक है। और पूरा जैसे मैंने बताया आपको जो है कि इस पूरे प्रॉस्पेक्टस को डाउनलोड करके पढ़ के समझ के सेटिस्फाई होकर then आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करें। तो दोस्तों अब हम चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे इसके जो है Ravenshaw University के, और यहाँ पे देखते हैं कि कहाँ से ये प्रॉस्पेक्टस आप जो है देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, और उसके साथ साथ जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म कैसे कहाँ से मतलब फिलअप कर सकते हो। दोस्तों गूगल में सबसे पहले आप सर्च करोगे Ravenshaw University, ठीक है, और इस पर जब आप इसको सर्च करोगे तो इसमें आप देखोगे सबसे पहले यहाँ पे वेब लिंक जो है यहाँ पे, ठीक है, वेबसाइट की लिंक आ जाएगी। जैसे देख सकते हो इसकी वेबसाइट ऑलरेडी मैंने आपको बता चुका है W W W dot Ravenshaw university dot A C dot in, ठीक है। तो इस पर जब आप क्लिक करोगे तो इसको आप देख सकते हो ये Ravenshaw University जो कि ओडिशा में है, ठीक है। और दोस्तों अब इसमें जो है आप एडमिशन में जाओगे, यहाँ पे थर्ड नंबर पे जो दिया हुआ है, ठीक है। अब इस इसमें देख सकते हो एडमिशन 2020 की बात की गई है। इसमें जो है सबसे पहले UG admission, PG admission, admission prospectus 2020-21 की बात की गई है। वैसे दोस्तों अब MPhil PhD admission prospectus 2020-21, तो यहाँ से इसको आप डाउनलोड करके देख सकते हो, ठीक है। जो प्रॉस्पेक्टस को अभी हम लोगों ने डिस्कस किया वो प्रॉस्पेक्टस जो है आपका ओपन होकर के यहाँ पे आ जाएगा, उसको आप देख सकते हो, ठीक है, जिससे आपको सारा इन्फॉर्मेशन जो मिल जाएगा। जैसे आपको मैंने बताया था कि एमफिल प्रोग्राम के बारे में पहले दिया है 2020-21, ठीक है, ये पूरा प्रॉस्पेक्टस ओपन होकर के आ जाएगा। वैसे जो है आप PhD का भी यहाँ पे देख सकते हो, आगे दिया हुआ है, ठीक है, PhD प्रोग्राम के लिए। अभी ये डिटेल आप देख लेना। तो दोस्तों और जो आप कैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मतलब कहाँ से आप फिलअप कर सकते हो वो आपको एक बार आप बता देते हैं, ठीक है। दोस्तों जैसे कि इसके बाद जो है जब यहाँ पे आप देखोगे तो ये दिया हुआ है नीचे जो है MPhil oblique PhD admission, ठीक है, अप्लाई ऑनलाइन। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप ओपन करोगे, ठीक है, तो यहाँ से ये ओपन होकर के आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। अब जिस पे आपको मतलब जो फॉर्म आपको अप्लाई करना है, जैसे मान लो जैसे ये दिया है यूजी, एमफिल और PhD, तो एमफिल PhD की बात चूँकि हम लोग इस वीडियो में कर रहे हैं, तो एमफिल पे यदि आपको करना है तो यहाँ पे अप्लाई here कर दोगे, ठीक है, और यहाँ से आप कर सकते हो। इसमें दिया है कि in case of new user click here, यदि आप नए हैं तो यहाँ पे क्लिक here सबसे ऊपर करके आप जो है आपके लिए दिया है इंस्ट्रक्शन। और यदि आप ऑलरेडी जो है जैसे रजिस्टर्ड है तो उसके लिए एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड की बात की गई है, उसको डाल के आप देख सकते हो, ठीक है। वैसे ही दोस्तों PhD के लिए जो है आप यहाँ से PhD के लिए भी देख सकते हो, ठीक है। तो जैसे PhD के लिए देखना हो तो यहाँ से आप जैसे देख सकते हो लास्ट में दिया हुआ है, ठीक है। इसका क्लोजिंग डेट वगैरह की भी जो बात की गई है बीस दस दो हज़ार बीस, जो कि ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। यहाँ से आप क्लिक here करके और यहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव रहा। यदि आपको आज का वीडियो यूजफुल इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। इस वीडियो के नीचे रेड कलर सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर यदि आप क्लिक कर देते हो तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और साथ ही जो है बेल आइकन पर यदि आप प्रेस कर लेते हो तो आपको ये फ़ायदा होगा कि इस चैनल पे जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका मैसेज आपको मिल सकेंगे और आप उन सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों इतना पेशेंसफुली आज का वीडियो वॉच करने के लिए thank you, thank you so much friends.